इस चार्ट में तुमने क्या देखा? ये मानव, चिंपैंजी, गोरिला और दो अन्य जन्तूं को दर्शाता है, जिन में कुछ समानताईं वा भिन्नताईं होती हैं. हाँ, इन समानताओं और भिन्नताओं का आधार क्या है? इनकी शारी रिक सनरचना समान है. बिल्कुल नहीं, लेकिन समानताओं और भिन्नताओं का आधार सामानी जीव रूपों से इन जन्तों का विकास है. ठीक है, क्या तुम ये कहना चाती हो कि इस चार्ट से पता चलता है कि मनुष्ये में पूर्वज चिम्पैंजी थे, चिम्पैंजी के पूर्वज गोरिला थे और इसी तरह? हाँ, आओ, मैं तुम्हें विस्तार से समझाती हूँ कि कैसे प्रिथ्वी पर एक के बाद एक विभिन्चीव रूप का विकास होआ. इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. विकास के डार्विन सिध्धांत को समझना, प्राकृतिक वरण की अवधारना को समझना, सौल्टेशन की अवधारना समझना, हाडी वेन्वर्क सिध्धांत को समझना, होमो सेपियन्स के विभिन पूर्वजों के बारे में जानना. जैव विकास जैव विकास को विस्तार से समझने के लिए चाल्स डाविन ने दो मुख्ये अवधारनाय प्रस्तुत की शाखन अवरोहन, प्राकृतिक वरण शाखन अवरोहन विकास तब होता है जब अधिक अनुकूल जीव संख्या लक्षन एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाते हैं ये रूप पांतरन के साथ अवरोहन कहलाता है प्राकृतिक वरण प्रक्रम जिसके दुआरा जीव जीवित रहने के लिए अपने परियावरण से बहतर अनुकूलन करते हैं और अधिकाधिक संतती उत्पन करते हैं। रुपांतरण के साथ अवरोहन। प्रति एक जीव संख्या विष्टी की बनी होती हैं, जो एक दूसरे से थोड़ा भिन होते हैं। विविधिताएं जो विष्टियों को सफल्था पूर्वक जनन करने के लिए परियाप्त समय तक जीवित रहने के शमता प्रदान करती हैं, प्रायें अगली पेड़ी में पहुँचती हैं। तत्पश्चात ये लक्षन बहुत सामानिय हो जाते हैं और जीव संख्या में विक्सित होते हैं। ये रूपांतरण के साथ अवरोहन कहलाता है। रूपांतरण के साथ अवरोहन द्वारा विकास में दो अलग-अलग तत्व शामिल हैं। रुपांत्रन अर्थात किसी वंश में परिवर्तन, शाखन अर्थात समान पूर्वजो वाली विभिन प्रजातियां प्राक्रितिक वरण प्रकरम में चार चरण शामिल हैं विविधिता, विभेतक, उत्तर जीविता और जनन, वंशागती, जीव संख्या वृध्धी की उच्चिदर प्राक्रितिक वरण प्रकरम निम्नित तथ्यों पर आधारित है प्राक्रितिक संसाधन सीमित होते हैं जीव संख्या के आकार स्थेर होते हैं जीव संख्या के सदस्ये विशिष्टिताओं में भिन होते हैं अधिक तर विधिताएं वंशागत होती हैं इस प्रकार व्यष्टियों में वंशागत विविधिताएं होती हैं जो संसाधनों के लिए प्रतिसपर्धा में उन्हें अच्छी तरह से जीवित रहने, जनन करने और दूसरों से अधिक संतती उत्पन करने में सक्षम बनाती हैं। इसलिए एक सम्यावधी के दौरान जीव संक्या की विशिश्टिता में परिवर्तन हो जाता है और नए स्वर्यूप प्रकट होते हैं। प्रतिरोधी H.Pylori में उत्परिवर्तन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप एंजाइम उत्पन करने की जानकारी नहीं मिलती है। ये एंजाइम सामान्यता एक प्रतिजैविक को एक विश में बदल देता है, जिसके कारण मृत्य हो जाती है। लेकिन जब प्रतिजैविकों को उत्परिवर्ती H.Pylori पर प्रयोक्त किया जाता है, तो ये जीवानु जीवित रह सकते हैं, जबकि सामान्य जीवानु मर जाते हैं। इसलिए प्राक्रितिक वरण द्वारा जो जानकारी खो देता है, जीवित रहता है, और अपने लक्षनों को अपनी संत्तिती में पहुचाता है। विकास की क्रियाविधी ह्यूगो टिवेरिस दे बताया, कि उत्परिवर्तन अर्थात जीव संख्या में सहसा आने वाले बड़े-बड़े परिवर्तन विकास के कारण है। ये उत्परिवर्तन याद्रेचिक और दिशाहीन होते हैं। ऐसे उत्परिवर्तन प्रजाती की उत्पत्ति का कारण है और इसलिए सौल्टेशन विशाल उत्परिवर्तन का बड़ा कदम कहलाते हैं। हाडी वेनवर्क सिधान हाडी वेनवर्क सिधान के अनुसार जीव संख्या में अलील युक्मु विकल्पी आवरितिया सुस्थिर होती हैं। और एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक निरंतर रहते हैं। जीव संख्या में जीनों की कुल संख्या और उनके अलील जीनकोश अपरिवर्तन ये रहते हैं। इसे अनुवनशिक संतुलन कहते हैं। सभी अलील आवरित्यों का कुल योग एक होता है। ये नीचे दर्शाय गई रूप में hardi when work संतुलन समीकरन प्रदान करता है। आनुवंचिक संतुलन या hardi when work संतुलन में बाधा, अर्थात, जीवन संक्य में अलील आवरित्यों में परिवर्तन, विकास का कारण होता है। निम्न लिखे पाँच कारक हाडी वेनवर्ग सिध्धान्त को प्रभावित करते हैं जीन प्रवाह, आनुवन्शिक अपवाह, उत्परिवर्दन, आनुवन्शिक पुनर्योग और प्राकृतिक वरण जीन प्रवाह, जब जीव संख्या का स्थान परिवर्दन होता है, तो जीव आवरित्या भी बदल जाती है ये दोनों मौलिक तथा नई जीव संख्या में होता है नई समश्थी में नई जीने और अलीले युक्मो विकल्पी चोड़ दी जाती है और पुरानी समश्थी से ये घड़ जाती है जब इस प्रकार से अनेक पारिस्थान परिवर्दन होता है, तो ये जीन प्रवाह को उत्पन करता है अनुवांशिक विचलन यदि जीन पलायन सयोंग वश होता है, तो अनुवांशिक अपवाह जेनितिक डिरिफ्ट कहलाता है कुछ वास्तविक अपवाहित समिष्टी नई प्रजाती के निर्मान की जनक बन जाती है तथा ये संस्थापक प्रवाह कहलाता है उत्परिवर्तन उत्परिवर्तन के कारण विभिनताय होती है जिसके कारण अगली पीडियों में जीनों तथा अलीलों के आवरित्यों में परिवर्तन होता है अनुवांशिक पुनर्योग पुनर्योग के कारण विभिनताय होती है जिसके कारण अगली पीड़ी में जीन की आवरित्ति में परिवर्तन होता है हाड़ी वेनवर्क संतुलन पर प्राक्रितिक वरण का प्रभाव प्राक्रितिक वरण वह प्रकरम है जिससे अधिक जीवन समवंशानुगत विविधिता को जनन की अधिक अफसर मिलते हैं और संतानी अधिक संख्या में उत्पन होती है प्राक्रितिक वरण के कारण जीव संख्या में निम्नलिखित परिस्थितियां हो सकती है इस तशा में अधिक व्यष्टी माध्य चरित्र मूल अरजित करते हैं विकास ये इतिहास लगभग 2000 मिलियन वर्ष पूर्फ MYA प्रित्वी पर जीवन का प्रतम कोश्किय रूप प्रकट हुआ इन में से कुछ कोशिकाओं ने प्रकाश संशिलेशन के समान प्रक्रिया द्वारा ओक्सीजन मुक्त की धीरे धीरे एक कोश्किये जीवों से बहुकोश्किये रूपों का विकास हुआ आगे का विकास निम्न अनुसार की आत किया जा सकता है ट्राई रेनोसारस रेक्स भूमी पर रहने वाला सबसे बड़ा सरी स्रप था चो लगभग 20 फुट उचा था स्तंधारियों का विकास पहले स्तंधारी प्राणी शुरू जैसी स्तंधारी थे जब सरी स्रपों की कमी हुई तब स्तंधारी प्राणी उने स्थल पर कबजा कर लिया कुछ स्तंधारी प्राणी पूरी तरहा से जल में रहते थे जैसे वेल, डॉर्फिन, समुद्री गाय आदी स्तन्धारी जरायोज होते थे और अपने अजन में शिशु को मा की शरीर के भीतर सुरक्षित रखते थे स्तन्धारी प्राणी खतरों के प्रती सतर्क रहने एवं बचाव करने में अन्य प्राणियों की तुलना में अधिक बुद्धिमान होते थे मानव का विकास पोर्ण भाषा कौशल और आत्म चेतना के साथ मनुष्य निम्नलिखित चर्णों में विक्सित हुआ है ड्रायोपिथिक्स येवानर गण है इनका उदभव लगभग 15 मिलियन वर्ष पूर्फ हुआ था कपी सद्रिश रामापिथिक्स येवानर गण है इनका उदभव लगभग 15 मिलियन वर्ष पूर्फ हुआ था मानव सद्रश सीधे खड़े होकर चलते थे तथा उचाई में लगभग 4 फुट तक थे लगभग 2 मिलियन वर्ष पूर्फ अफ्रीका के घास थलों में पाए गए थे पहला मानव सद्रश प्राणी होमो हैपिलिस कहलाया गया था मास्तिष्क यानि दिमागी शमता 650 से 800 सीसी के बीच थी होमो इरेक्टर्स लगभग 1.5 मिलियन वर्ष पूर्फ पाए गए थे मास्तिष्क बड़ा तथा मास्तिष्क यानि दिमागी शमता 900 सीसी थी ये मास्तिष्क खाते थे नियंडर टाल मानव ये 1400 सीसी के मास्तिष्क वाले प्राणी थे जो की एक लाग से 40 हजार वर्ष पूर्फ लगभग पूर्वी एवं मत्ये एशियाई देशों में रहते थे होमो सेपियन्स इनका उद्भव लगभग 75 हजार से 10 हजार वर्ष पूर्फ अफरीका में हुआ था ये आधुनिक मानव कहलाए थे क्या आप जानते हैं मानव विकास ने अब एक नई प्रावस्था में प्रवेश किया है जहां आनुवन्शिक इंजीनिरिंग द्वारा माता पिता अपने बच्चों को डिजाइन कर सकते हैं जिसके प्रणाम स्वरूप भविश्य की पीडियों को मजबूत बुधिमान और रोगों के प्रती अधिक प्रतिरोधी बनाने के लिए हमारे डीने को रुपांतरित किया जा सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं जैव विकास को विस्तार से समझाने के लिए चार्ल्स डाविन ने दो मुख्ये अवधारनाय प्रस्तुत की शाकन अवरोहन और प्राकृतिक वरण ह्यूगो डिवैरिस ने पताया कि उत परिवर्तन अर्थात जीव संख्या में सहसा आने वाले बड़े-बड़े परिवर्तन विकास के कारण है हाडी वेनवर्क से धानत के अनुसार जीव संख्या में अलील युक्म विकल्पी आवरितियां सुस्थिर होती हैं और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक निरंतर रहते हैं लगभग 2000 मिलियन वर्षपूर्व MYA प्रित्वी पर जीवन का प्रतम कोश किये रूप प्रकट हुआ पहले स्तंधारी प्राणी शुरू जैसे स्तंधारी थे होमो सेपियन्स लगभग 75,000 से 10,000 वर्षपूर्व विकसित हुए